तो ये है मेरी नई गाड़ी एंड इस गाड़ी को लेकर मैं जा रहा हूँ भाई एयरपोर्ट की तरफ, क्योंकि मुझे पता चला है कि एयरपोर्ट वाले भाई कुछ तो खतरनाक सा चैलेंज कर रहे हैं। एंड तुम लोग तो जानते हो भाई, जब भी मुझे किसी चैलेंज के बारे में पता चलता है एंड ऊपर से वो चैलेंज डेडली हो, डेंजरस हो, फिर तो उस चैलेंज को एक्सेप्ट मैं करता ही हूँ। एंड जैसे ही मुझे पता चला कि भाई एयरपोर्ट वाले डेडली कोई चैलेंज कर रहे हैं, मैं आ गया उस चैलेंज में पार्टिसिपेट करने के लिए। फिलहाल चलते हैं फटाफट से एयरपोर्ट की तरफ। कोई सा भी चैलेंज हो डरते नहीं है बिल्कुल भी, बस प्राइस मनी तगड़ी होनी चाहिए। यस, प्राइस मनी छोटी होना भाई और चैलेंज डेडली हो, फिर मजा नहीं आता उस चैलेंज को कंप्लीट करने में। बट मजा तब आता है जब बंदे बहुत सारे कंपीट कर रहे हैं उस चैलेंज के अंदर, प्राइस मनी बहुत तगड़ी हो एंड चैलेंज भी बहुत डेंजरस एंड डेडली हो, तब होता है असली फन शुरू। फिलहाल चलते हैं, let's go let's go let's go let's go. आराम से आराम से आराम से भाई, नई गाड़ी है, आराम से चलाते हैं। पता नहीं भाई ये इस चैलेंज के लिए चैलेंज वालों ने एयरपोर्ट वाली ही जगह क्यों चुनी है। चलो चलते हैं फिलहाल। खोल दो भाई गेट, खोल दो यार, टाइम वेस्ट मत किया करो, मेरे आते ही अपने आप ही गेट खोल दिया करो। गार्ड सर मेरी बात सुनो, हेलो गार्ड भाई साहब मेरी एक बात सुनो, मेरी आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है, जब भी जब भी मेरी शक्ल आपको दिख जाए दरवाजा एकदम शांति से प्यार से खोल दिया करो, समझ गए? हेलो सर समझ गए क्या? समझ में आ गए सर? ओके बहुत ही बढ़िया, अगर समझ गए हो तो। अब मेरी शक्ल देख ली तुमने, अब गेट खोल दो। अरे गेट खोल दो भाई, यहाँ यहाँ लॉस सैंटोस में भाई किसी को समझा नहीं सकते हैं, किसी के भी भेजे में बात घुसती ही नहीं है। खैर छोड़ो, कहाँ पर चल रहा है चैलेंज यार? ओ वहाँ पर काफ़ी भीड़ लगी है। चैलेंज लगता है यहीं पर चालू है। एंड यस, ये दो रूम्स क्यों बने हुए हैं, चैलेंज क्या है एक्चुअली? मैं देखो भाई मेरे को ढंग से भी चैलेंज के बारे में कुछ पता नहीं है। फिलहाल गाड़ी मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। बंदे तो बहुत सारे हैं यार इस चैलेंज के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए लिटरली में। ओ भाई साहब, फिलहाल यहाँ पर दो रास्ते हैं, एक कोल्ड और एक इधर हॉट। देख रहे हो तुम लोग, एक तरफ बर्फ है दूसरी तरफ आग है। सर चैलेंज क्या है जरा आप मेरे को एक्सप्लेन करोगे? पहले मैं लाइन में पीछे लग जाऊं, जब मेरी बारी आएगी तब एक्सप्लेन करोगे? अरे यार ये तो बहुत ज़्यादा गलत बात है। फिलहाल ये दो रूम्स को देखकर तो मैं अंदाज़ा लगा सकता हूँ भाई, शायद चैलेंज ये होगा कि इन सबसे पूछा जा रहा होगा कि तुम्हें गर्म वाले रूम में सरवाइव करना ज़्यादा आसान लगता है या ठंडे वाले रूम में, एंड ये बंदे सेलेक्ट कर रहे होंगे या तो गर्म रूम या तो ठंडा रूम, एंड उसके हिसाब से इन्हें रूम्स प्रोवाइड किए जा रहे होंगे एंड उसके अंदर सर्वाइव करना होगा एंड कंप्लीट करना होगा इस चैलेंज को। यही है I guess challenge. But फिर भी यार थोड़ा बता देते कि क्या चैलेंज है, प्राइस क्या है। सर प्लीज़ बता दो ना सर, मेरी बारी जब तक आएगी मेरे से इंतज़ार नहीं होगा, बहुत लंबी लाइन है वैसे भी। सर प्लीज़ थोड़ा सा थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दो प्लीज़ सर, थोड़ा सा प्लीज़। अरे वाह यार, बंदा तो बढ़िया निकला सीरियसली में भाई, इसने सब कुछ बता दिया है मुझे पूरे के पूरे चैलेंज के बारे में। अब मैं तुम लोगों को बताता हूँ। देखो भाई चैलेंज ये है कि मेरी जब बारी आएगी तब ये लोग मुझे एक कोल्ड रूम एंड एक हॉट रूम प्रोवाइड करेंगे। दोनों रूम्स के अंदर मुझे लगभग लगभग बारह बारह घंटे तक सर्वाइव करना होगा एंड अगर मैं बारह घंटे तक सर्वाइव कर जाता हूँ दोनों रूम्स के अंदर, कोल्ड रूम के अंदर भी बारह घंटे, हॉट रूम के अंदर भी बारह घंटे। अगर सरवाइव कर गया मैं तो मुझे मिलेंगे पूरे पचास करोड़। लेकिन अगर मान लो सिर्फ हॉट रूम के अंदर सरवाइव कर पाया तो पच्चीस करोड़, कोल्ड रूम के अंदर सरवाइव कर पाया तो पच्चीस करोड़। बट अगर दोनों रूम्स के अंदर सरवाइव करके मैं बाहर निकलता हूं तो मुझे मिलेंगे total पचास crore. I guess it's a fair deal. And जितने भी बंदे आए हैं भाई, कोई ना कोई तो कोल्ड रूम या तो हॉट रूम में सरवाइव कर ही जाएगा। बट हाँ, अभी हमें क्या पता चल रहा है भाई कोल्ड रूम कितना कोल्ड होने वाला है एंड हॉट रूम कितना हॉट होने वाला है। यहाँ से देखने से तो लगता है भाई हॉट रूम में थोड़ी सी आग जल रही है, कोल्ड रूम में थोड़ी सी बर्फ है, लेकिन रियलिटी में कोल्ड रूम कैसा होगा एंड हॉट रूम कैसा होगा ये तो जब मेरी बारी आएगी तभी पता चलेगा। फिलहाल लाइन में लग जाते हैं। अरे तेरा भाई लगा है यहाँ पे तो बुलाना उसे, बाथरूम करने गया है। अबे यार इन लोगों को बाथरूम पहले आ जाती है। चलो फिर पीछे ही लगते हैं सबसे। बढ़ाते रहो लाइन, बढ़ाते रहो, orange green blue blue line बढ़ाते रहो भाई। क्या कर रहे हो तुम लोग? मुझे लग रहा है गाइज ऐसे बात नहीं बनने वाली यार, मेरा तो नंबर ही नहीं आ पाएगा कभी। सीरियसली मैं ये देखो दो घंटे हो गए एंड मैं कहाँ से कहाँ पहुँचा हूँ लाइन के अंदर। दो घंटे पहले मैं लाइन में यहाँ था, अब दो घंटे बाद मैं लाइन में यहाँ पहुँचा हूँ। अबे इस तरीके से तो मेरी ज़िंदगी निकल जाएगी भाई, लाइन में खड़े खड़े ही चैलेंज में पार्टिसिपेट करने का तो मौका ही नहीं मिलेगा। मुझे अपना खुराफाती दिमाग इस्तेमाल करना पड़ेगा एंड लाइन को ब्रेक कर करके आगे बढ़ते जाना होगा। यस गाइज तभी कुछ बात बनेगी। रुक जाओ, किसी को पैसे की लालच देता हूँ थोड़ी सी। सर सर हेलो सर, आ, मेरी बात सुनोगे ज़रा? पैसे ले लो, अपने आगे लगने दो। कितने? हज़ार? हज़ार में बात बन जाएगी? अच्छा चलो पाँच हज़ार ले लो। अरे वाह यार, पाँच हज़ार में मान गया, अभी देता हूँ सर आपको पैसे। वाह भाई ऐसे होते हैं ना बंदे। पाँच हज़ार में गाइज अपने आगे लगाने के लिए मान गया मुझे एंड मैं इसके आगे लग चुका हूँ। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। इसी तरीके से थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। हाँ गाइज मुझे लग रहा है यार इसी तरीके से थोड़ा और आगे बढ़ना होगा क्योंकि तीन चार घंटे हो गए हैं। एंड लाइन फिर से देखो तुम लोग कितनी ज़रा सी बड़ी है भाई। रुक जाओ रुक जाओ, किसी और को भी बाटली में उतारते हैं। आ, इस पीली टी शर्ट वाले बंदे को। हेलो सर, सर आपका पीछे कोई दोस्त मिलने के लिए आया है। सच में सर कह रहा है आपके स्कूल का दोस्त है वो। यस सर, वहाँ पर वो जो एयर एयरपोर्ट की एंट्री है वहाँ पर आप जाओ, मिल के आओ, तब तक मैं आपकी पोजीशन संभालता हूँ। मैं बीच में घुसने नहीं दूंगा, टेंशन मत करो। आप जाओ जाओ, मिल के आओ, मिल के आओ, अपने दोस्त से मिल के आओ, फटाफट फटाफट जाओ। भगा दिया उस बंदे को। देखा भाई, इस तरीके से दिमाग का इस्तेमाल करते हुए मैं आगे जाने वाला हूँ। फिलहाल अभी थोड़ा और आगे चलते हैं, इतनी जल्दी तो ये लाइन आगे बढ़ने वाली है नहीं ऑब्वियसली भाई, बहुत टाइम लग रहा है लाइन को आगे बढ़ने में। रुक जाओ, फिर से किसी का पागल बनाता हूँ। अरे सर ये ये पैसे आपके गिर गए हैं क्या? हेलो सर, सर सर आपको मैं एक राज की बात बताता हूँ। पीछे की तरफ बहुत सारे पैसे गिरे हुए हैं एंड जिस बंदे के वो पैसे गिरे हैं उसे पता नहीं है, आप जाके उठा लो। मैं उठा लूँ? अरे नहीं, मैं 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 नहीं उठा। अबे यार इसको पागल बनाना थोड़ा सा मुश्किल है। सर मैंने तो उठा लिया है, मेरे उठाने के बाद ही अभी और पैसे पड़े हुए हैं, आप जल्दी से जाओ सर, जल्दी से जाओ, जल्दी से। अरे भाग गया। बहुत ही बढ़िया यार, बंदों को ऐसे पागल बनाना होता तो क्या मज़ा आ जाता। कितना आसान है लॉस सैंटोस के लोगों को पागल बनाना। एंड लाइन तुम लोग देख सकते हो भाई कहाँ से कहाँ पहुँच चुकी है। मैं क्या सोच रहा हूँ, एक आध को और पीछे कर दिया जाए क्या? क्या क्या बहाना मारूं, कैसे कैसे पागल बनाऊं इस बार, कैसे पागल बनाऊं इस बार। कम ऑन कम ऑन, जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, इस लेदर जैकेट वाले को पागल बनाता हूँ। सर सर आपको पता है इधर एयरपोर्ट के बाहर बहुत ही बहुत ही तगड़ा एक रेस्टोरेंट खुला है एंड वहाँ पर सर फ्री में आज उनका फर्स्ट डे ओपनिंग का, तो वो लोग फ्री में सब कुछ खिला रहे हैं, सब कुछ जो आप ऑर्डर करोगे वो सब कुछ खिला रहे हैं सर। अबे ले भाई, ये लेदर जैकेट वाला तो भागा नहीं, कोई और ही भाग गया रेस्टोरेंट की बात सुन के। खैर जो भी भागा हो उसकी जगह पे मैं आ चुका हूँ। बस थोड़ी देर में अपना नंबर, अगला नंबर मेरा ही है भाई, इस टकले के बाद अगला नंबर मेरा ही है। कम ऑन, सोचो भाई मैं कितना पीछे था लाइन में, चीटिंग कर करके आगे पहुंच गया भाई। चीटिंग, इसे दिमाग का इस्तेमाल करना कहेंगे। खैर जो भी हो, फिलहाल मैं बारह घंटे, देखो बारह बारह घंटे दोनों रूम्स के अंदर सर्वाइव करना है। बारह घंटे कोल्ड रूम, बारह घंटे हॉट रूम। तो पहले कोल्ड रूम के अंदर सर्वाइव किया जाए या फिर हॉट रूम के अंदर? क्या लगता है यार तुम लोगों को किसके अंदर सर्वाइव करना ज़्यादा ईजी रहेगा, कोल्ड रूम या hot room? I guess cold room में ज़्यादा चांसेस है किसी इंसान के बचने के। I guess पहले मुझे हॉट रूम में जाना चाहिए, मैं पूरा गर्म सा हो जाऊंगा एकदम, एंड फिर उसके बाद कोल्ड रूम में जाएंगे तो वहाँ ठंड का कुछ ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा। तो I guess ये ज़्यादा बेटर रहेगा। यस, पहले hot room and then cold room, ऐसा ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं। चलो टकलू सर, सर मेरी बारी है, मेरा नाम है फ्रैंकलिन क्लिंटन। क्या साइन करना पड़ेगा? एक वेवर साइन करना पड़ेगा। कैसा वेवर? फिलहाल इन लोगों ने एक वेवियर दिया है गाइस, जिस पे ये लिखा है कि अगर इस चैलेंज के दौरान मुझे कुछ हो जाता है तो जिम्मेदारी इनकी नहीं होगी। अरे इतना डेडली चैलेंज है भाई, मैं तो कब से इसे हल्के में ले रहा हूँ, लिटरली मैं कब से इसे मैं हल्के में ले रहा हूँ। इतना डेडली चैलेंज था कि किसी की जान भी जा सकती है इसमें। साइन कर ही देता हूँ यार, पचास करोड़ भी बहुत ही बड़ी रकम होती है। चलो चलो चलते हैं, कुछ नहीं होगा। सर मुझे आपकी सारी टर्म्स एंड कंडीशन मंजूर है एंड मैंने वेवियर भी साइन कर दिया है। तो बारह घंटे मुझे इसके अंदर पहले हॉट रूम के अंदर सर्वाइव करना है एंड then cold room के अंदर। ये मेरा आपको प्रपोजल है, ठीक है sir? Okay, thank you for accepting it. चलते हैं फटाफट से गाइज हॉट रूम के अंदर सर्वाइव करने के लिए। बारह घंटे इसके अंदर सर्वाइव करते हैं, उसके बाद कोल्ड रूम की बारी आएगी। पता नहीं कैसा होगा। फिलहाल इसके अंदर जाते ही हमें वहां पहुंचा दिया जाएगा जहां पर मेरा रियल वाला हॉट रूम है, वरना तो ये बस एक डिस्प्ले है, cold room hot room, real room तो कहीं और ही है। चलो चलते हैं, लेट्स गो। ओके भाई क्या है ये? अबे रूम रूम बोल रहे थे, ये रूम कहाँ से है? ये तो बहुत बड़ा चैम्बर हो गया यार। ओ हेलो भाई, ये तो बहुत ही बड़ी जगह है। मेरे को तो लिटरली में लगा कोई छोटा सा रूम होगा एंड वहां पर कुछ फायर वायर का सीन होगा एंड सिंपली हमें उसके अंदर सरवाइव करना होगा। बट ये तो बहुत ही बड़ी जगह है, कैसे होगा यहाँ पर सरवाइव? और एक सेकेंड, ये इतनी बड़ी क्लॉक है। ओके तो I guess इस घड़ी के थ्रू हमें पता लगता रहेगा कि हमारे कितने घंटे बीत चुके हैं। फिलहाल ये देखो बारह पे है सुइयां जो है घड़ी की, इसका मतलब ये सुई वापस घूम के जब तक बारह पे नहीं आ जाती तब तक हमारा चैलेंज चलता रहेगा। तभी तो बारह घंटे कंप्लीट हो गए। ठीक है समझ गया, कर दो भाई शुरू चैलेंज।
कुछ समझ में नहीं आ रहा है यार, लगभग 45 मिनट बीत गए हैं, ठीक है, एंड अभी तो कुछ हुआ ही नहीं है। <laughs> ये चैलेंज, ये अरे यार इसको तो मैं सिंपली आराम से प्यार से जीत जाऊंगा यार। क्या है इसके अंदर, क्या है ये हॉट रूम, कहाँ से है ये हॉट रूम? 45 मिनट बीत चुके हैं यार, 12 घंटे का चैलेंज है एंड इसी के साथ एक घंटा कंप्लीट हो चुका है यार। एंड ये जो हॉट रूम वाला चैलेंज है बहुत ही सिंपल, बहुत ही प्यारा जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं हुई अभी तक मुझे भाई, एकदम बढ़िया जा रहा है, मक्खन जा रहा है। हॉट रूम है ये पता भी नहीं चल रहा है किसी भी एंगल से, सीरियसली मैं भाई किसी भी एंगल से पता बिल्कुल भी नहीं चल रहा है। वेट ये क्या है? ओ तेरी, ये कब हुआ? अबे ये कब हुआ? अभी तो नहीं था यहाँ पे कुछ भी। ओके समझा समझा मैं, एक घंटा हो गया एंड एक घंटे बाद इन लोगों ने ये ऐड कर दिया है। मुझे लग रहा है जैसे जैसे टाइम बीतता जाएगा भाई उसके बाद ये लोग न्यू न्यू चीज़ें ऐड करते चले जाएंगे। हाँ यही सीन मुझे लग रहा है भाई ऐसा देख के तो। यस डेफिनेटली ऐसा ही कुछ होने वाला है। हर एक घंटा बीतते ही ये लोग कुछ नई चीज़ ऐड कर देने वाले हैं। जैसे कि पहला एक घंटा था, अभी तक कुछ भी नहीं था, जैसे ये एक घंटा पूरा हो गया इन लोगों ने अभी नीचे फायर ऐड कर दिया। अब देखना जैसे ही दो घंटे पूरे होंगे एक और नई चीज़ ऐड कर देंगे ये लोग। ओके ठीक है, फिर भी सिंपल है मेरे लिए तो, नीचे आग लगे रहने दो, मैं यहाँ पर ऊपर चिल कर लूंगा। Simple and easy task, very very simple. लगे रहने दो आग, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ सो लेते हैं थोड़ा। ओके कितने घंटे बीत गए? ओके दो घंटे बीत चुके हैं। वेट what, ये क्या असली आ गया ये है? कुछ और एलईडी स्क्रीन नहीं लग रही भाई ये। ओ नहीं भाई एलईडी स्क्रीन बिल्कुल भी नहीं है। आग ही है ये, पता नहीं कैसे डिफरेंट तरीके की आग है। फिलहाल धीरे धीरे करके गाइस ये रूम जल रहा है, बट कोई बात नहीं। मेरे पास ये जो जगह है ना भाई, इन लोगों ने ये जो सीढ़ियों के लिए एक अलग सी जगह बना दी है सीढ़ी से, ये जगह मेरे लिए काफ़ी प्रॉफिटेबल है। मैं यहाँ पर सिंपली चिल कर रहा हूँ एंड मुझे आग का कोई फ़र्क भी नहीं पड़ रहा है यार, सिंपली चिल कर रहा हूँ मैं। देखो दो घंटे बीत गए यार, पता भी लगा है यहाँ पे है भाई। तुम लोग खुद देखो यार, इस चैलेंज में मुझे बारह घंटे सर्वाइव करना है, दो घंटे बीत चुके हैं। वो बात अलग है हर बीतते घंटे के साथ ये लोग नई नई चीज़ें ऐड करते जाएंगे, बट अभी तक फिलहाल इन चीज़ों से मुझे कुछ खास फर्क नहीं पड़ा है, चाहे ये नीचे की ये आग जलती हुई टाइल्स हो या फिर ये दीवारों में आग लगा दी हो, नो टेंशन, मैं तो चिल कर रहा हूँ भाई, मैं तो सो रहा हूँ। हाँ हाँ, अबे यार गर्मी सी लग रही है। ओए ओ इधर भी आग लगा दी इन लोगों ने। ओए ओ भाई साहब तीन घंटे हो गए क्या? यस तीन घंटे हो चुके हैं एंड यहाँ पर इधर भी आग लगा दी भाई इन लोगों ने तो। चलो कोई बात नहीं, मेरे पास अभी भी एक कोना है जहाँ पर मैं सो सकता हूँ। बट तुम लोग देखो भाई ये सीन कितना ज़्यादा डेंजरस होता जा रहा है। अभी मैं कह रहा था सिंपल है, अब मुझे डर लगने लग गया है क्योंकि धीरे धीरे ये जो एक सेफ जगह थी वहां पर भी आग फैल रही है। मैं क्या करूंगा, मैं क्या करूंगा, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मैं एक काम कर सकता हूँ, इस सीढ़ी को उठा के इधर दीवार पे लगा दूंगा बाद में। अभी फ़िलहाल देखते हैं बीतते हुए, मतलब अगले चौथे घंटे के अंदर क्या ही होता है। फ़िलहाल तीन घंटे बीते हैं एंड तीन घंटे में यहाँ पर इतनी तबाही मच चुकी है भाई। जैसे ही एक घंटा कंप्लीट हुआ इन लोगों ने नीचे टाइल्स लगा दी, जैसे ही दो घंटा कंप्लीट हुआ इन्होंने दीवारों में आग लगा दी, जैसे ही तीन घंटा कंप्लीट हुआ है इधर आग लगा दी है। पता नहीं चौथा घंटा कंप्लीट करने पे क्या तबाही मचाएंगे ये लोग। फिलहाल मैं हर चीज़ के लिए रेडी हूँ क्योंकि मैं यहाँ से पचास करोड़ जीत कर ही जाऊंगा। यस, पच्चीस करोड़ में सब्र नहीं करने वाला भाई मैं। मेरे को हॉट रूम भी सर्वाइव करना है, कोल्ड रूम भी, दोनों सर्वाइव करके पैसे लेके जाऊंगा मैं। ओके, चौथा घंटा बीत चुका है एंड चौथे घंटे में इन लोगों ने ऐड किया है एक लावा की बकेट। कोई बात नहीं, अभी भी मेरे पास ये कोना जो है ना भाई, ये एकदम सर्वाइवेबल है एंड मैं यहाँ पर आराम से बाकी बचे हुए आठ घंटे भी निकाल सकता हूँ। फिलहाल बस इस कोने में आग ना लगाएं ये लोग तो ठीक रहेगा। And as you can see नालायकों ने यहाँ भी आग लगा दी यार, पांचवा घंटा कंप्लीट होते ही। नो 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 नो, नीचे जंप लगानी पड़ेगी। ओह, आ चुका हूँ मैं इधर। फिलहाल अभी नीचे की आग बंद हो चुकी है, ये बहुत ही ज़्यादा बढ़िया न्यूज़ है अपने लिए। ओके, ओ नो, नीचे की आग भी चालू हो गई। ओ no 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 no, मैं तो खुश हो रहा था, नीचे की आग बंद कर दी है इन लोगों ने। नीचे की आग फिर से, ओह फिर से बंद हो गई। क्या कर रहे हैं ये लोग भाई, हालत खराब कर रहे हैं मेरी, दिमाग खराब हो रहा है अब मेरा। सीरियसली मैं भाई, अब मेरा दिमाग खराब होने लग गया है बहुत ही ज्यादा। प्लीज मत करो भाई, प्लीज ऐसा मत करो। फिलहाल सात घंटे बीत चुके हैं एंड अभी इस रूम के अंदर पहले जितनी शांति थी अब उतनी ही तबाही मच चुकी है भाई। सीरियसली मैं जिधर देखो आग ही आग है। मैं फिलहाल उन सीढ़ियों की तरफ भी नहीं पहुंच पा रहा। उन सीढ़ियों की तरफ पहुंच के उसको सीधा करने की कोशिश करूंगा। फिलहाल अभी भी मेरे पास कुछ कोने हैं जहां पर मैं सर्वाइव कर सकता हूँ। फिलहाल ये कोने कितनी देर तक मेरा साथ देंगे उसकी कोई गारंटी नहीं है। भाई साहब इधर दीवार में आग लगी पड़ी है, ज़मीन में आग लगी पड़ी है, मैं जाऊं तो जाऊं कहाँ। ये हॉट रूम काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो चला है अब। फिलहाल इस, इस वाली छत के नीचे थोड़ी सी जगह है, बट मेरा सिर अड़ रहा है एंड झुक के जाने का कुछ है नहीं सिस्टम यार गेम के अंदर, मैं कैसे जाऊँ आगे। आ, यहीं रहना पड़ेगा लगता है। ओके, अबे उठ क्यों नहीं रहा मैं? हेलो what happened भाई? वो तेरी मैं अटक सा गया हूँ, नहीं जा पा रहा भाई, छोड़ो। आ, इधर ही रहता है, इधर आग नहीं है अभी फिलहाल। कितने आठ घंटे हो गए, चार घंटे और सरवाइव करने हैं एंड then हम लोग पहुंच जाएंगे कोल्ड रूम के अंदर। अबे यार जल्दी पहुंचाओ भाई, बहुत गर्मी लग रही है, हालत खराब हो रही है, अब नहीं सरवाइव कर सकता मैं यहाँ पर सीरियसली। मैं जल्दी जल्दी करो भाई, जल्दी करो प्लीज प्लीज, फटाफट करो ना यार, क्या कर रहे हो तुम लोग। ओके, इस लावा की बकेट के ऊपर चढ़ जाता हूँ। अबे हाँ, ये बढ़िया आइडिया है यार, यहाँ सरवाइव कर सकता हूँ मैं बाकी के चार घंटे। यस, जूते पहन रखे हैं, लावा की बकेट का कुछ खास असर पड़ने वाला है नहीं। बेस्ट बेस्ट है ये। चलो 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 चलो, नौ घंटे बीत चुके हैं एंड ज़रा तुम लोग एक बार छत का हाल देखो। पूरी छत पे आग लग चुकी है, पूरी नीचे आग लग चुकी है, हर तरफ सिर्फ आग ही आग नज़र आ रही है। मैं जाऊँ कहाँ, मैं जाऊँ तो जाऊँ कहाँ यार, सीरियसली मैं हर तरफ आग, कन्फ्यूज़न ही कन्फ्यूज़न। फिलहाल अभी एक यही जगह है जहाँ पर मैं थोड़ा सा सेफ महसूस कर रहा हूँ। फिलहाल इसी के साथ लगभग ग्यारह घंटे बीत चुके हैं एंड ये रूम की हालत बहुत ज़्यादा बुरी हो चुकी है, क्योंकि ये देखो भाई ज़मीन से आग निकलना अब शुरू हो चुका है। एंड ये इलेवेंथ घंटे का सीन है, ग्यारहवा घंटा, यस ग्यारह घंटे बीत चुके हैं, एक घंटा और रह गया है। ओके मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है यहाँ से भागने के अलावा। इस सीढ़ी को मैं बताता हूँ क्या करते हैं, तो जो इस सीढ़ी को उठा के पहले उधर दीवार पे लगाने दो। ओ नो, ओ भाई जल रहा है, जल रहा है, बहुत गर्म है सब कुछ इधर। एक सेकेंड, सीढ़ी बस एक बार वहाँ से हिला दूँ मैं। सीढ़ी भाई प्लीज़ आराम से उधर चल मेरी सीढ़ी, कम ऑन कम ऑन सीढ़ी भाई प्लीज़। ओ नो, आग में क्यों ढकेल रहा हूँ मैं इसे? नहीं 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 नहीं, सीढ़ी भाई इधर आ, सीढ़ी इधर आ। ओहो कितनी भारी एक तो सीढ़ी है ये लोहे की। ओके कोई बात नहीं, हो जाएगा हो जाएगा। सीढ़ी को साइड में घसीट के लेके आ गया मैं, उधर से पुश करते हैं। कम ऑन, एक घंटा और सिर्फ सर्वाइव करना है। इसको दीवार के सहारे लगाते हैं जल्दी। बस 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 बस, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। एंड यहाँ पर टिके रहते हैं भाई जब तक ये बारहवां घंटा बीत नहीं जाता। भाई रूम की हालत देखो, क्या खतरनाक तबाही मची पड़ी है, सिर्फ और सिर्फ आग ही आग है हर तरफ। कुछ ही टाइम बाकी है, कुछ ही टाइम बाकी है यहाँ पर बारहवां घंटा बीतने में। Yes here we go, here we go, come on, we did it guys. Okay सब कुछ रीसेट हो गया। यस सब कुछ रीसेट हो गया है। वो बारह घंटे हम लोगों ने सर्वाइव कर लिया ना भाई हॉट रूम के अंदर, इसीलिए अब बारी है कोल्ड रूम की। भाई साहब वो हॉट रूम बहुत खतरनाक था। शुरुआत में तो लग रहा था भाई क्या ही है, क्या ही फर्क पड़ रहा है इससे, लेकिन धीरे धीरे हर बीतते हुए घंटे के साथ वो चैलेंज इंटेंस होता चला गया। एंड एक टाइम पे तो काफ़ी डेडली हो गया था भाई चैलेंज, जब हर तरफ रूम में चारों तरफ आग ही आग आग ही आग नजर आ रही थी। हो हालत खराब हो गई थी भाई, but we still did it. सीढ़ी को मैंने इधर किया उधर किया, जैसे तैसे करके भाई, कभी लावा की बकेट के ऊपर, कभी इस कोने में, कभी उस कोने में, फाइनली हम लोगों ने कर दिया एंड पहुंच चुके हैं अभी कोल्ड रूम के अंदर। फिलहाल पहले घंटे तो बिल्कुल शांति रहने वाली है यहाँ पे ऑब्वियसली। तो एक काम करता हूँ, यहाँ पे चल के थोड़ा सा सो लेता हूँ यार, हाँ यही ठीक रहेगा, क्योंकि पहले एक घंटे तो कुछ भी नहीं होने वाला है। एक घंटे के बीतने के बाद कोल्डनेस शुरू होगी, तब तक इधर ही आराम कर लेते हैं। हाँ गुड नाइट गाइस, पता नहीं गुड नाइट है कि गुड डे है, जो भी है, सो लेते हैं शांति से। पहला घंटा बीत चुका है I guess, yes obviously एक घंटा हो चुका है। एंड ओ बर्फ़ आ चुकी है। अभी तो बर्फ़ अच्छी लगेगी भाई, क्योंकि मैं अभी अभी हॉट रूम से आया हूँ। ये बर्फ़ बहुत ही बेहतरीन लग रही है। ओ हो हो क्या ठंडा ठंडा फील हो रहा है, बहुत ही बढ़िया यार। ऑब्वियसली बढ़िया ही लगेगा बर्फ़ के अंदर तो इस वक्त, लेकिन धीरे धीरे फिर ये कोल्ड रूम भी खतरनाक होता चला जाएगा, बट स्टिल हम लोग कर लेंगे भाई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नाइस, नाइस, अभी तो मैं बर्फ़ के ऊपर ही लेट रहा हूँ, अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। नाइस, क्या फील आ रहा है यार। ओहो बहुत ज़्यादा हो गया, चलो ऊपर जाके आराम करते हैं वापस से। देखते हैं सेकंड आवर में क्या ही चेंजेस आते हैं। अभी तो फिलहाल पहला घंटा बीता है। गुड नाइट का आएगा गुड नाइट पता किसे है, गुड नाइट है कि गुड डे है, सोते रहो। एंड दूसरा घंटा बीत चुका है एंड दूसरे घंटे के अंदर भाई ये क्या स्नो में दबी हुई बेंचेस मेरे सोने के लिए है क्या? ओहो बड़ी ठंडी है तो, लेकिन सो जाऊँ यहाँ पे मैं। अरे बढ़िया है यार भाई, ये मैं कह नहीं रहा था कोल्ड वाला तो इजी निकलेगा। देखो इजी है, सिंपल है एंड बहुत ही ज़्यादा आरामदायक है। वाह नाइस, मज़ा आ रहा है इधर तो। ये तो मज़ेदार है। हॉट वाला जो रूम था वो काफ़ी डेडली था। हॉट रूम में सर्वाइव करने में भाई सीरियसली में हालत ख़राब हो गई थी। लेकिन नहीं भाई, अभी तो सिर्फ दो ही घंटे बीते हैं, दो घंटे में तो वहाँ पे भी मज़ा आ रहा था। फिर असली टेस्टिंग शुरू हुई, असली हालत ख़राब शुरू हुई जब तीन चार घंटे बीत गए तब। अभी कुछ नहीं कह सकते, दो घंटे बीते हैं, वेट करते हैं थर्ड आवर का। ओके तीसरा घंटा बीतते यहाँ पर हल्की हल्की स्नो गिर रही है शायद छत से, पता नहीं क्या सीन है, लेकिन कुछ तो आ रहा है भाई। यस स्नोफॉल हो रही है क्या? लग तो रहा है स्नोफॉल जैसा। अब तो ठंड लगने लग गई भाई यहाँ पे, टेम्परेचर तो गिरता जा रहा है यहाँ पर धीरे धीरे। शुरुआत में मैं कह नहीं रहा था मज़ा आ रहा है, अब हालत ख़राब होने लग गई भाई। ये देखो ऊपर से बर्फ़ गिर रही है। कोई बात नहीं, अभी भी उतनी कोई इंटेंस वाली सिचुएशन नहीं हुई है यार। हॉट रूम में तो चलो सीढ़ी इधर उधर लगा के आग वाग से बच के एक कोने तक पहुंच गया, बट कोल्ड रूम में मैं क्या करूंगा सीरियसली मैं भाई। आखिर कोल्ड रूम में जब बहुत दबा के गर्मी पड़ेगी तो कैसे बचूंगा मैं? सोचना पड़ेगा, उसके लिए भी कुछ जुगाड़ सोचना पड़ेगा। फिलहाल अभी तो तीन घंटे हुए हैं, ज़्यादा टेंशन लेनी नहीं है मुझे। चार घंटे हो चुके हैं एंड जो अभी स्नोफॉल हल्की हल्की हो रही थी वो तेज़ हो चुकी है। अभी तक वो स्नोफॉल का पता भी नहीं चल रहा था कि स्नोफॉल हो भी रही है कि नहीं, बट अभी देखो क्लियरली पता चल रहा है भाई यहाँ पर स्नोफॉल होनी शुरू हो चुकी है। एंड यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अभी चार घंटे बीते हैं, अभी आठ घंटे यहाँ पर सर्वाइव करना है, देखते हैं क्या होता है। अभी तक तो मैं बता रहा हूँ सिंपली हॉट वाले रूम से तो अभी तक सिंपल जा रहा है ये, इतनी कुछ खास दिक्कत हुई नहीं है। चाहे बर्फ़ ले लो, चाहे ये बर्फ़ के बेंचेस ले लो या फिर कुछ भी ले लो, अभी तक ज़्यादा उतनी दिक्कत हुई नहीं है भाई किसी भी मामले में। बट हाँ जैसे जैसे टाइम बीतेगा देख लेंगे भाई। गर्म वाले में भी, हॉट रूम में भी जुगाड़ ढूंढ लिया हम लोगों ने स्टेयर्स का, इसमें भी कुछ ना कुछ खतरनाक सा जुगाड़ ढूंढ लेंगे। लेकिन ठंड से बचने का क्या जुगाड़ ढूंढेंगे? कंबल? क्या करूँगा मैं, छोड़ो, खुद ही कोई ना कोई आइडिया आ ही जाएगा। ओके अब ये वाली जो वॉल थी एंड जो नीचे वाली जगह है वो पूरी बर्फ से कवर हो चुकी है। ओ भाई अभी अभी रियल टेस्टिंग शुरू हो गई है। पाँच घंटे बीत चुके हैं। पहले घंटे तो ये बड़े बड़े स्नो ब्लॉक्स आए, उसके बाद ये स्नो की बेंचेस, उसके बाद हल्की हल्की स्नोफॉल शुरू हुई तीसरे घंटे में, फिर तेज़ स्नोफॉल हो गई चौथे घंटे में, एंड पांचवा घंटा बीतते ही ये देखो ये जो टाइल्स थी अभी पूरी वाइट बर्फ से ढक चुकी है। एंड अभी मामला सीरियस होने लग गया है भाई। अभी तो आधा टाइम भी नहीं बीता है, अभी तो पाँच ही घंटे हुए हैं, अभी सात घंटे और सर्वाइव करना है। और अभी ठंड से हालत ख़राब हो रही है, देखते हैं आगे क्या होता है भाई। लिटरली में हालत ख़राब हो रही है अभी मेरी। और अभी जो ठंड थी वो और भी ज़्यादा बढ़ चुकी है। सीरियसली में भाई ये कैसा मौसम सा लग रहा है।
सात घंटे बीत चुके हैं यार, और अभी weather पूरे ये देख रहे हो कैसे ब्लू ब्लू से सब कुछ छा गया आजू बाजू। यार हालत अब ख़राब होना शुरू हुई है असली मायने में। मेरे पास एक आइडिया तो है, देखो गाइज ठंड से बचने का जुगाड़ है। जुगाड़ यह है कि मैं बेंचेस को इस तरफ रखूं कि मैं बेंचेस के बीच में फिट आ जाऊं एंड छुपा सकूं खुद को। एक काम करता हूं, इन बेंचेस को ले जाके ऊपर रखता हूं एंड तुम देखो फिर मेरा आइडिया। आइडिया ये है कि अब देखो कैसे मैंने ये बेंचेस रख दिए भाई। अब इसके बीच में मैं घुस के, अबे लेकिन एक सेकेंड, ये बेंचेस भी तो ठंडी है एंड बर्फ़ से जमी हुई है। नहीं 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 नहीं, मामला गड़बड़ है, ये बेंचेस वाला आइडिया भी फ्लॉप है भाई। तो अब क्या करूँ मैं, क्या करूँ? अभी तो सात घंटे हुए हैं, अभी पाँच घंटे बाकी है। और ये कैसा ब्लू ब्लू सा हो गया सब कुछ। ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है गाइस। वैसे तुम लोगों को पता नहीं लग रहा होगा, आग में तो देखो पता चल रहा था कि भाई आग लगी हुई है, बट यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा ठंड बढ़ चुकी है। उतना कुछ खास पता नहीं लग रहा है, लेकिन हालत ख़राब हो रही है भाई। क्या हो रहा है ये, अब और ज़्यादा ठंड बढ़ चुकी है। क्या हो रहा है ये? ओ दीवारों में भी स्नो जमना शुरू हो चुकी है। नहीं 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 नहीं, इधर कुछ तो करना पड़ेगा भाई। आठ घंटे बीत चुके हैं एंड कुछ ना कुछ तो अब जुगाड़ करना पड़ेगा इस ठंड से बचने का। क्या करूं, मुझे कुछ सूझ ही नहीं रहा है भाई। कैसे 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 ठंड से बचे यहाँ पे। अब इस ठंड की वजह से विजन ब्लॉक हो रहा है मेरा, कैसा दिख रहा है ये सब कुछ। ओ भाई वाइटनेस वाइटनेस छा गई है। रुको जल्दी से, अब अगले कुछ टाइम में मुझे जल्दी से जुगाड़ ढूंढना पड़ेगा। सीरियसली मैं भाई जल्दी। नौ घंटे बीत चुके हैं, तीन घंटे और, तीन घंटे के लिए कुछ तो सोचना पड़ेगा, कुछ तो जल्दी। क्या करूँ क्या करूँ, वेट, कुछ ना कुछ तो तरीका होगा। मैं इस सीढ़ी को, लेकिन सीढ़ी से क्या करूँ मैं, ठंड बढ़ रही है, गर्मी नहीं, आग वाग थोड़ना लगी है कि सीढ़ी से ऊंची हाइट पे पहुंच के आग से बचा जा सके। ठंड से तो भाई खुद को ढकना पड़ेगा, लेकिन किस चीज़ से ढकूँ? इस घड़ी से? ओ इस घड़ी को मैं थोड़ा आगे कर दूँ तो मामला सेट हो जाएगा, लेकिन नहीं भाई उससे क्या ही होगा। ठंड में लोग क्या करते हैं ठंड से बचने के लिए? इग्लू बनाते हैं। मैं इग्लू बना लूँ क्या इस बर्फ से? ओ यस, ओ हो जाएगा फिर तो। रुको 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 रुको, बनाने की कोशिश करता हूँ मैं। इग्लू तो नहीं, बट एक ऐसी जगह बन गई है जो बर्फ से मैंने दीवार बना दी है एंड इस दीवार के अंदर मैं थोड़ी देर तक सर्वाइव कर सकता हूँ। But I have no idea घड़ी का क्या सीन है, कितना टाइम अभी रह गया है। फिलहाल विजन जो है वो थोड़ा ठीक हो चुका है एंड अभी क्लियरली दिख रहा है। ओके इग्लू जैसा ही हो गया यार, बर्फ की दीवार बना दी है मैंने चारों तरफ से। इधर टेम्परेचर थोड़ा ठीक है, सर्वाइव करता है इसके अंदर। घड़ी कैसे दिखेगी पता नहीं भाई, क्या टाइम हो रहा है घड़ी के अंदर, कितने कितने घंटे अभी तक बाकी है, I have no idea. शायद जल्दी टाइम बीत जाए या फिर जितना भी टाइम लगे। फिलहाल जो भी हो, तुम लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना यार, चैनल को सब्सक्राइब कर देना फटाफट से। यस अभी कभी जाओ वीडियो को लाइक करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। इंस्टाग्राम एंड एक्स पर अभी तक फॉलो नहीं किया यार तुम लोगों ने तो फॉलो करो भाई, लिंक डिस्क्रिप्शन में, अभी कभी जाओ फॉलो करो। ओहो कितना टाइम है, कैसे पता चलेगा, निकल के देखूं क्या एक बार? ओ यस, ओ बीत गए, ओए टोटल टाइम हो गया।
ओए ओए ओए, ये रहे मेरे पैसे, मेरे 25 करोड़। अबे इतने सारे 25 करोड़ है, छोटे नोट होंगे क्या पता। ओहो कितने सारे पैसे, 25 करोड़ इधर एंड 25 करोड़ उस तरफ। ये 25 करोड़ है कोल्ड रूम को सरवाइव करने के लिए, ये 25 करोड़ है हॉट रूम को सरवाइव करने के लिए। एंड इसी के साथ आज का ये चैलेंज मैंने कर दिया है कंप्लीट। मैं सरवाइव कर गया भाई 12 घंटे कोल्ड रूम में भी एंड सरवाइव कर गया हॉट रूम में भी। क्या लगता है तुम लोगों को भाई किसके अंदर सरवाइव करना ज़्यादा डिफिकल्ट था? वैसे मैं पर्सनली बताऊं तो भाई कोल्ड रूम ज़्यादा डिफिकल्ट था यार, आसान ज़रूर लग रहा था वो, लेकिन हाँ दिमाग लगाने की ज़रूरत थी, दिमाग लगा के मैंने सर्वाइव कर ही लिया। हॉट रूम के अंदर भी दिमाग लगाना था, मेरे हिसाब से तो दोनों भाई बराबर ही मुश्किल थे। फिलहाल तुम लोग बताओ क्या ज़्यादा मुश्किल था, क्या ज़्यादा इजी था। बट जो भी हो वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी ये 50 करोड़ हुए मेरे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय। मज़ा आ गया, मज़ा आ गया यार, जल्दी से पैसे रख के निकलते हैं घर।